यह video B A B S C B com के फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्रों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले food nutrition And Hygiene यानी कि आहार पोषण और स्वच्छता से जुड़े most important question and answer के बारे में। बहुत सारे छात्रों की परीक्षा कल लगी है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिए, क्योंकि आप सभी के हिसाब से सारे के सारे क्वेश्चन तैयार किए गए हैं, तो एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, food nutrition And Hygiene का जो सिलेबस है वो चार यूनिट में डिवाइड है। इन्हीं चार यूनिट से जुड़ा आपकी परीक्षा में प्रश्न आता है। तो इन सभी एक एक करके सभी यूनिट को मैंने आप लोगों को समस्त पेश किया, मतलब कि सभी यूनिट से संबंधित मैंने आपको क्वेश्चन बताए हैं। पहली वीडियो हमारी दो परसों आई थी, ठीक है, ठीक है, शाम को या फिर सुबह आई थी, उसमें मैंने फर्स्ट यूनिट कवर कराया था और कल हमने कराया था सेकेंड यूनिट, फिर उसके बाद शाम को कराया था थर्ड यूनिट, ठीक है। उसके बाद आज हम आपको फोर्थ यूनिट से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करा रहे हैं। कुल मिला के आपका food nutrition And Hygiene का पूरा का पूरा सिलेबस फिर जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते थे मैंने आप सभी के समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास किया। तो आज फोर्थ यूनिट से जुड़े क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। आप हमारी चारों वीडियो देख लेंगे तो आपको उम्मीद है कि आप कम से कम पचास से साठ नंबर जरूर ले आएंगे आसानी से, ठीक है। तो आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। तो भैया आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि भैया टाइफाइड रोग में नहीं देना चाहिए। अगर मान लीजिए किसी भी इंसान को टाइफाइड बुखार या फिर टाइफाइड हो नहीं जाता, आप लोग बीमारी सुने हैं ना, तो आपको किस क्या चीज़ जिसको भी बीमारी हो गई या फिर जिसको टाइफाइड हो गया है मरीज को क्या नहीं देना चाहिए इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, पापड़ नहीं देना चाहिए, चटनी नहीं देनी चाहिए, तले पदार्थ नहीं देने चाहिए, फिर उपयुक्त में से सभी चीज़ें, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, अगर टाइफाइड जो बुखार हो गया है तो उस व्यक्ति को आपको ना चटनी देनी है, ना पापड़ देना है, ना तले पदार्थ देना है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी कोई भी नहीं देना है, इसलिए सही हो जाएगा ये वाला, ठीक है, डी नंबर। अगला प्रश्न कह रहा है कि टाइफाइड रोग में सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है किस चीज़ पे। मान लीजिए कि आपको टाइफाइड बुखार हो गया, फिर टाइफाइड बीमारी हो गई, ठीक है, तो आपको सबसे ज़्यादा जो इम्पैक्ट पड़ता है शरीर के किस चीज़ पे पड़ता है। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, सिंपल सा है, आपको जानना भी चाहिए। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा छोटी आंत जो होती है, छोटी बड़ी आंत आपने सुना होगा ना कि शरीर में होती है, तो सबसे ज़्यादा टाइफाइड रोग का जो इम्पैक्ट पड़ता है वो छोटी आंत पे पड़ता है। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है भैया टाइफाइड के जीवाणु का क्या नाम है, मतलब कि जो टाइफाइड हो जाता है, ठीक है, तो उस जीवाणु का क्या नाम है, ठीक है, का नाम है सल्मोनेला टाइफी, ठीक है, टाइफाइड के जीवाणु का नाम है सल्मोनेला टाइफी। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो ध्यान रखेंगे। इस वीडियो में हम आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर तो बताएंगे ही बताएंगे, और वीडियो को लास्ट में हम आप लोगों को एक बहुत ही वीडियो के लास्ट में भी बता सकते हैं, वीडियो को वीडियो के मध्य में भी बता सकते हैं कि आप बिना पढ़े या फिर कुछ ही पढ़ाई करके या फिर सिर्फ एक दो वीडियो देखकर आप food nutrition, जो food nutrition यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र है co-curricular, इसकी परीक्षा बिना बिना पढ़े हुए या फिर आपकी तैयारी नहीं हो पाई है किसी कारणवश, तो आप लोग कैसे परीक्षा दे सकते हैं और परीक्षा में आप लोग पासिंग नंबर कैसे ला सकते हैं हंड्रेड परसेंट। और ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ ट्रिक्स एंड टिप्स, ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक्स है, ये गारंटी वाली ट्रिक्स है, आप लोग पास ज़रूर हो जाएंगे अगर इसको अपना के जाएंगे। लेकिन पहले जान लीजिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। तो अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया अतिसार से बचने का क्या उपाय है, ठीक है।
तो अतिसार से बचने का जो उपाय है वो उबले दूध का उपयोग, कटी हुई चीज़ों से बचाव और उबले पानी का उपयोग, ठीक है, ये सभी सही उत्तर हो जाएंगे। अतिसार के बचने के ये उपाय सभी हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। अगला प्रश्न कह रहा भैया मोटापा सर्वाधिक किस आयु वर्ग में होता है? ध्यान सुनेंगे, कब इंसान को मोटापा ज़्यादा मतलब कि आ जाता है, ठीक, किस अवस्था में? तो कई सारे यहाँ पर अवस्थाएं दी गई जिसमें किशोरावस्था है, प्रौढ़ अवस्था, वृद्धावस्था, बाल्यावस्था। तो सिंपल सा इसका उत्तर है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर है, ठीक है, प्रौढ़ावस्था में मतलब मोटापा ज़्यादा बढ़ जाता है इंसान का, ठीक है, अगर बढ़ना होता है तो, ठीक है, ये ज़्यादा इस इस कंडीशन में प्रौढ़ावस्था में, ठीक है, इंसान में मोटापा बढ़ जाता है। सब में नहीं बढ़ता, जिसमें बढ़ना होता उसमें ही, ठीक है। मोटे व्यक्ति के शरीर में किस तत्व की अधिकता पाई जाती है? जब कोई इंसान मोटा हो जाता है तो बोलते नहीं कि इसमें मतलब ये मोटा हो गया तो इसके अंदर कौन से तत्व हैं, क्या खाता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, आज जान लीजिए, ठीक है। अगर व्यक्ति मोटा हो गया है, ठीक है, तो उसमें वसा ज़्यादा हो गई, ठीक है, वसा वाली चीज़ें वो खाता है, इसलिए वो मोटा हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मोटे व्यक्तियों को अपने आहार में सम्मिलित करना चाहिए। मान लीजिए आप मोटे हो गए हैं और आप चाहते हैं कि हम परफेक्ट हो जाएं, एक मतलब कि तंदुरुस्त इंसान बन जाएं, ठीक है, तो आपको, ठीक है, यूज करना चाहिए या फिर आपको जिस चीज़ की अपने आहार अपने भोजन में सम्मिलित करना चाहिए उसका नाम ध्यान रखना है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, फाइबर, फाइबर का आपको सम्मिलित करना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शारीरिक क्रियाशीलता का प्रभाव होने से क्या होता है? तो शरीर, ठीक है, की जो क्रियाशीलता मतलब शरीर जो वर्किंग करता है, जो आप लोग शरीर को काम करवाते हैं हाथ से पैर से, ठीक है, तो उसका क्या अभाव, ठीक है, अभाव होने से होता है। शारीरिक क्रियाशीलता का अभाव होने से होता है क्या? शरीर में सुधार होता है, मोटापा होता है, आराम मिलता है, क्या होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, उससे आपको मोटापा की समस्या दूर होगी अगर आप लोग शरीर को, ठीक है, एक्सरसाइज करेंगे तो, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया ब्लूबेरी में, ठीक है, ब्लूबेरी में समृद्ध मात्रा में क्या पाया जाता है? तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसमें पाया जाता है फाइटोकेमी केमिकल, ठीक है, फाइटोकेमिकल पाया जाता है ब्लूबेरी में। अगला प्रश्न है कि भैया किसमें इमी, ठीक है, इम्यूनोमाइस, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, पहले थोड़ा हार्ड वर्ड है, ठीक है, कह रहा है कि किसमें, ध्यान से सुनेंगे, किसमें इम्यूनोमोडुलेटरी गुण होते हैं, इम्यूनोमोडुलेटरी गुण होते हैं किसमें से, ठीक है, गुण होते हैं, इन ऑप्शन में से कौन सा सही उत्तर होगा, मतलब किसमें होते हैं, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे, कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको मालूम है तो बेशक बता सकते हैं, उस डार्क चॉकलेट में पाया जाता है, ठीक है, किसमें, डार्क जो चॉकलेट होते हैं उसमें।
अगला प्रश्न है कि भैया कौन सा गुण हल्दी में पाया जाता है इन ऑप्शनों में से? तो जो हल्दी में गुण पाया जाता है इन ऑप्शनों में से वो है भैया, ठीक है, उसमें पाया जाता है एंटी इम्पाइलामेंट्री भी पाया जाता है, ठीक है, एन, ठीक है, एंटी ऑक्सीडेंट भी पाया जाता है, ठीक है, और थीमोप्रिविडेंस भी पाया जाता है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी। ओके, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि दीर्घकालीन अतिसार क्या है? तो दीर्घकालीन जो अतिसार है, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो दीर्घ अतिसार होता है पानी की अधिक मात्रा, पानी की अधिक मात्रा शरीर से निकलना होता है, पोषक तत्व की कमी और शोषण क्षमता में कोई विकार उत्पन्न हो जाने से, इसलिए सही उत्तर इसका उपयुक्त में से सभी या इनमें से सभी हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि तीव्र अतिसार के लिए कैलोरी की आवश्यकता प्रतिदिन कितनी होती है? ठीक है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, 1500 कैलोरी। ओके, अतिसार बार बार शब्द आ रहा तो आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, मैं आपको बता दूं अतिसार का मतलब होता है डायरिया, जो रोग होता नहीं जिसमें बार बार दस्त पड़ती है, ठीक है, वही वाली शब्द का मतलब होता है डायरिया, ठीक है, अतिसार का मतलब। अगला प्रश्न है भैया कि टाइफाइड नामक बीमारी किस यंत्र को प्रभावित करती है? आपके शरीर में टाइफाइड जो नामक बीमारी हो जाती है, फिर जो बुखार हो जाता है, तो इससे आपके शरीर में क्या इम्पैक्ट पड़ता है, किस पर ज़्यादा प्रभाव डालती है, आप सभी को मैंने ऊपर बताया था, तो फिर से सुन लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के एग्जाम के लिए। सही उत्तर इसका हो जाएगा ए नंबर, पाचन तंत्र पर, ठीक है। अगला है कि टाइफाइड किससे फैलता है? तो जाहिर टाइफाइड जो बुखार होता है वो कैसे फैलता है, ठीक है, याद रखेंगे बैक्टीरिया की वजह से फैलता है, जो बहुत सारी बैक्टीरिया होती है उन्हीं से फैलता है। टाइफाइड रोग किस जीवाणु के कारण फैलता है? तो उस जीवाणु का नाम भी जान लीजिए आज, अगर नहीं जानते हैं तो, ठीक है, उस जीवाणु का नाम है, ठीक है, साल्मोनेला टाइफी। अगला प्रश्न है टाइफाइड रोग का कारण क्या है, किस लिए हो जाता है रोग? तो टाइफाइड रोग का जो कारण है भाई, अगर आप दूषित पानी पीते हैं या फिर साल, ठीक है, मोनेला टाइफोजा, ये कारण हो सकता है, संदूषित दूध भी हो सकता है, इसलिए सही उत्तर डी हो जाए, क्योंकि ये सभी कारण हो सकते हैं, पहला दूसरा तीसरा, यानी ए बी सी, ठीक है, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला कह रहा है कि टाइफाइड रोग में क्या होता है? तो टाइफाइड रोग में आप सभी को मैंने ऊपर बताया भी था, ठीक है, इसमें बुखार भी आता है और छोटी आंत सूख जाती हैं, आंतों में छेद हो जाते हैं, ये सब होते हैं टाइफाइड रोग के लक्षण, ठीक है, इससे समस्या होती है। टाइफाइड की स्थिति में रोगी को क्या देना चाहिए? तो टाइफाइड की स्थिति में रोगी जो होता है उसको देना चाहिए अंडा भी दे सकते हैं, तरल पदार्थ यानी कि तला हुआ नहीं, तरल नॉर्मल पदार्थ, ठीक है, और कस्टर्ड भी दे सकते हैं। अगला प्रश्न है कि टाइफाइड रोग में रोगी को प्रतिदिन प्रोटीन देनी चाहिए, कितनी देनी चाहिए प्रोटीन प्रतिदिन? तो भैया आपको देनी चाहिए 10 ग्राम से अधिक, 100 ग्राम से अधिक, सॉरी 100 ग्राम से अधिक, ठीक है। टाइफाइड में रोगी को देना चाहिए क्या इन ऑप्शनों में से? तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, आप लोग उबला अंडा भी दे सकते हैं, दूध भी दे सकते हैं, फल का रस भी दे सकते हैं, इसलिए सही उत्तर उपरोक्त में से सभी यानी कि डी नंबर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि शरीर की ए, किस स्थिति में शरीर का भार आवश्यकता से 10% बढ़ जाता है?
तो आप सब इसका उत्तर भी जानते होंगे, अधिक भार की वजह से। टाइफाइड के फैलने का वाहक होता है, टाइफाइड किसके माध्यम से फैलता है? तो भोजन तथा पानी के माध्यम से ये फैलता है रोग, ठीक है। कब्ज का लक्षण नहीं है कौन सा? तो कब्ज का जो लक्षण नहीं है वो है हृदय धड़कना या फिर हृदय धड़कन का धीमा होना, ठीक है। और कब्ज से धड़कन का कोई संबंध नहीं है भैया, इसमें जीभ पर सफ़ेद पदार्थ का जमना ये होता है कब्ज का लक्षण, सांस में परेशानी, मानसिक परेशानी, ये सब होते हैं कब्ज के लक्षण। बाकी सी नंबर नहीं है बस। अगला है कि कब्ज के लक्षण है इन ऑप्शनों में से कौन सा? तो कब्ज का जो लक्षण है, सिर में दर्द भी हो सकता है, पेट व पीठ में दर्द हो सकता है, बुखार भी हो सकता है, इसलिए डी नंबर सही उत्तर हो जाएगा। उपर्युक्त में से सभी। कब्ज का प्रकार, तो कब्ज कई प्रकार के होते हैं, ठीक है, एटानिक भी हो सकता है, ठीक है, स्पास्टिक कब्ज हो सकता है और अवरोधात्मक कब्ज भी हो सकता है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर। ये सभी प्रकार के कब्ज होते हैं, ठीक है। अगला कह रहा है कि कब्ज किस आयु के लोगों में होता है, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे भैया, जो कब्ज है वो चाहे बच्चा हो चाहे बूढ़ा हो, सबको इस समय आजकल की दुनिया में सबको हो रहा है, चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर। अगला है कि एटनिक जो एक प्रकार का कब्ज का प्रकार है, ठीक है, ये कब व्यक्तियों में होता है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगर मोटी, ठीक है, मोटे व्यक्ति में भी होता है, गर्भावस्था में भी हो सकता है, वृद्धा अवस्था में भी हो सकता है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। अगला है कि स्पास्टिक, ठीक है, स्पास्टिक कब्ज का संभावित कारण कौन सा है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो इनमें दिए गए सारे के सारे ये कारण हैं, क्योंकि जलन उत्पन्न करने वाले, ठीक है, भोज्य पदार्थ का अधिक सेवन करना तब आपको हो सकती है, जुलाब की अत्यधिक मात्रा का प्रयोग करना, मानसिक बोझ या तनाव होना, इसलिए सही उत्तर उपरोक्त में से सभी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि तीव्र अतिसार, अतिसार का मतलब डायरिया बताया ही था, ठीक है, तो उसका कारण कौन सा है? तो भैया गंदे अधिक मसाले युक्त पदार्थ खाने से होता है, बाफी तथा सड़े भोज्य पदार्थ के सेवन से भी होता है, ठीक है, आर्सेनिक पदार्थ के सेवन से भी होता है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी कारण है तेज डायरिया यानी कि तेज अतिसार के, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का भारत में मुख्यालय कहाँ स्थित है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे यह नई दिल्ली में है, ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन कह रहा है यूनिसेफ का क्या कार्य होता है, तो यूनिसेफ जो होता है इसका कार्य होता है माताओं और शिशुओं जो यानी कि बच्चे होते हैं, ठीक है, उनके स्वास्थ्य की रक्षा करना। बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्वास्थ्य शिक्षा के सरकारी संगठन है, ठीक है, स्वास्थ्य जो है वो शिक्षा के सरकारी संगठन है, ठीक है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की या फिर राज्य स्वास्थ्य मंत्रालय की या फिर स्थानीय निकाय के फिर उपयुक्त में से सभी। तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा हो जाएगा जो स्वास्थ्य शिक्षा सरकारी संगठन है ये सभी विभाग के लिए है, चाहे वो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय हो, चाहे राज्य हो या फिर स्थानीय निकाय, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न है कि एकीकृत बाल विकास सेवा योजना का संबंध किससे है इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो इसका जो संबंध है वो है पूर्व माध्यमिक शिक्षा से, सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर। अगला कि अतिसार रोग का कारण बताइए, तो अतिसार जो रोग हो जाता है इसका जो कारण है वो आपको सही उत्तर लिख देना उपयुक्त में से सभी, क्योंकि भैया सभी चीज़ें ये कारण है, ठीक है। दूषित जल, गंदी दूध की बोतल या संदूषित भोजन, इसलिए सही उत्तर डी बी हो जाए, डी हो जाएगा यहाँ पर बी इन्होंने, ठीक है, यहाँ पर डी होना चाहिए, उन्होंने बी यहाँ ऊपर भी नीचे भी कर दिया, लेकिन डी है, ठीक है। मोटापे का कारण नहीं है कौन सा, तो इन ऑप्शनों में से ज़्यादातर क्वेश्चन आता है कि मोटापे का कारण, लेकिन इसमें क्वेश्चन है कि मोटापे का कारण नहीं है कौन सा, तो ध्यान रखेंगे वो है धर्म। अगला कि मोटे व्यक्ति को आहार में नहीं लेना चाहिए, क्या नहीं लेना चाहिए, तो मोटे व्यक्ति को आहार में जो नहीं लेना चाहिए वो है वसा, ठीक है, वसा, ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि मोटापे का कारण, तो मोटापे का कारण बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं मल्टी टाइप्स के, क्योंकि आपका भाई वंश के हिसाब से हो सकता है, मान लीजिए आपके पिताजी बाबा जी कैसे मोटे थे तो आप भी वैसे ही लगभग लगभग हो जाएंगे, ठीक है। कम शारीरिक श्रम यानी कि अगर कम मेहनत करते हैं तो भी, अगर अधिक वसा लेते हैं तब भी ये कारण है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि कौन सा मधुमेह का कारण हो सकता है, जो मधुमेह रोग होता है, ठीक है, उसका कारण कौन सा हो सकता है इन ऑप्शन में से, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा बी नंबर, मानसिक तनाव या चिंता, ठीक है, इससे आपको मधुमेह हो जाता है। अगला प्रश्न है कि मोटापा किस यंत्र के द्वारा नापा जाता है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे मोटापा जो है वो कैलिपर के द्वारा नापा जाता है, किसके द्वारा, कैलिपर के द्वारा, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि इन ऑप्शनों में से कौन सा मोटापे का कारण नहीं है, तो वो है संतुलित आहार, सही उत्तर होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि उच्च रक्तचाप से क्या मतलब होता है, फिर क्या आशय होता है, तो उच्च, अ, रक्तचाप का मतलब होता है कि उच्च रक्तचाप में हृदय द्वारा अधिक दबाव के साथ रक्त का शरीर में संचार होता है, इसलिए सही उत्तर ये हो जाएगा। अगला है कि रक्तचाप या रक्त दबाव का मापन किससे किया जाता है, तो रक्तचाप या रक्त दबाव का जो मापा जाता है जिस माध्यम से, उसके मा-, वो माध्यम है थर्मामीटर के माध्यम से, याद रखेंगे। अगला है कि उच्च रक्तचाप गर्भावस्था की अवस्था में पाया जाता है, ठीक है, तो इसमें आपको बताना है कि किसमें, ठीक है, कौन सा रक्त उच्च रक्तचाप पाया जाता है, ठीक है, तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ए नंबर, यानी कि डाइवर्जेंट उच्च रक्तचाप, सही उत्तर ए होगा। अगला है कि उच्च रक्तचाप की वृद्धि का कारण क्या हो सकता है, जब बढ़ रहा है उच्च रक्तचाप, ठीक है, तो उसका कारण हो सकता है स्थूलता भी हो सकता है, वंश के हिसाब से हो सकता है, आहार की अनुसूचित आदतों के कारण, यानी कि कुछ भी आप खा लेना, ठीक है, ठीक है, जो फूडी चीज़ें हैं या फिर जो तेली तली हुई चीज़ें हैं या बिना समय के भोजन कर लेते हैं, ठीक है, तो ये सभी कारण है, इसलिए सही उत्तर डी होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किस प्रकार के भोजन का अधिक सेवन करने वाले व्यक्ति में उच्च रक्तचाप की अधिक संभावना होती है, ठीक है। तो जो लोग ध्यान रखेंगे, जो लोग अधिक तले भुने एवं शर्करा युक्त भोज्य पदार्थ करते हैं उनके ये बीमारी या या फिर ये जो रोग होता है ये होने की संभावना ज़्यादा होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस अवस्था में प्रायः रक्तचाप में वृद्धि हो जाती है? ऐसा क्या उम्र आ जाता है, कौन सा इन ऑप्शनों में से जिसमें रक्तचाप की वृद्धि हो ज़्यादा हो जाती है? तो वो है वृद्धावस्था में, ठीक है। हम फास्ट क्वेश्चन और उत्तर पढ़ रहे हैं ताकि आप लोगों का समय ज़्यादा वेस्ट ना हो और वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चन हैं इसलिए थोड़ा हम फास्ट कर रहे हैं, ध्यान से आप लोग समझ लीजिए। अगला है कि उच्च रक्तचाप के रोगी के आहार में समावेश होना चाहिए, किस चीज़ का समावेश होना चाहिए? तो सही उत्तर हो जाएगा उसके, ठीक है, आहार में यानी खाने में होना चाहिए समुद्री मछली तथा वसायुक्त मांस का। ये भी फिलहाल मेरे अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन ही बेकार है क्योंकि हम भैया इसे मतलब कि इस सबसे से हम प्रेफर नहीं करेंगे कि आप लोग ये खाइए, लेकिन जो क्वेश्चन है उसका सही उत्तर डी हो जाएगा, ठीक है। उपरोक्त में से सभी ये सभी समावेश करना चाहिए। अगला प्रश्न है कि कौन सी संस्था माता एवं शिशु की रक्षा का कार्य करती है इन ऑप्शनों में से? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, UNICEF. UNICEF जो है माता और शिशु दोनों की रक्षा के लिए, ठीक है, ये बनाई गई है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्य कार्यालय कहाँ है? ठीक है, मुख्य कार्यालय की बात हो रही है तो इसका जो मुख्य कार्यालय है वो है जिनेवा में, याद रखेंगे, बहुत ही बार प्रश्न आ चुका है, जिनेवा में है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है भैया कि मधुमेह के रोगी का आहार नियोजन में किस बात का ध्यान रखना चाहिए? तो ध्यान से सुन लीजिए, इसका उत्तर सही हो जाएगा, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। जिस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, जिस बात का, वो है आपको ध्यान रखना संतुलित एवं पौष्टिक आहार होना चाहिए, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ाने वाले खाद्य पदार्थ का समावेश होना नहीं, नहीं चाहिए, ठीक है। अगला ऑप्शन है कि आहार में मोटापा बढ़ाने वाले भोज्य पदार्थ का समावेश नहीं किया जाना चाहिए। तो इन सभी बातों का ध्यान रखना है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न है कि एक स्वस्थ व्यक्ति के रक्त में ग्लूकोज की कितना मात्रा पाई जाती है? तो याद रखेंगे सही उत्तर इसका हो जाएगा कौन सा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप लोग बता भी सकते हैं, ठीक है। सही उत्तर सी नंबर हो जाएगा, आठ से अस्सी से एक सौ बीस मिलीग्राम प्रति, ठीक है, हंड्रेड मिलीग्राम, ठीक है, मिलीलीटर, सॉरी मिलीलीटर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि उच्च रक्तचाप कितने प्रकार का होता है? तो उच्च जो रक्तचाप होता है ये तीन प्रकार का होता है, याद रखेंगे। उच्च रक्तचाप का कारण क्या है? तो उच्च रक्तचाप का जो कारण है वो है धूम्रपान तथा मदिरापान, यानी जो लोग शराब या फिर सिगरेट गांजा पीते हैं उनके लिए ये है कि वो ना पिए, नहीं तो आपका जो उच्च रक्तचाप है, ठीक, वो बढ़ जाएगा। यही एक प्रमुख कारण है। अगला है कि उच्च रक्तचाप के लक्षण क्या हैं? तो भैया सिर में दर्द भी हो जाता है, चक्कर भी आ जाता है, उल्टी भी आ जाती है, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। अगला है कि उच्च रक्तचाप के रोगी के लिए क्या वर्जित है? तो उस व्यक्ति को ध्यान रखना है, न मांस मुर्गा खाना, न बीड़ी, न सिगरेट, न घी, न मक्खन। सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला है कि उच्च रक्तचाप के रोगी को आहार किस प्रकार का देना चाहिए? तो उसको देना चाहिए, ध्यान रखेंगे, एक संतुलित आहार देना चाहिए। सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर। अगला प्रश्न है कि रक्तचाप में अंतर बढ़ जाए तथा वह बढ़ा हुआ अंतर निरंतर होता रहे तो क्या होता है? तो जब ये मान लीजिए आप कोई बीमारी हो गई है और उसका इलाज नहीं करा रहे, वो दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, ठीक है, तो उससे आपको समस्या हो जाएगी उच्च रक्तचाप की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसे सामान्य रक्तचाप माना जाता है, यानी कि इंसान के अंदर कितना रक्तचाप होता है तो एक ठीक ठाक इंसान है, ठीक है, तो उसको माना जाता है बाय डिफ़ॉल्ट ए नंबर सही उत्तर होगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ठीक है। डायस्टोलिक 80, ठीक है, मिलीमीटर, ठीक है, मीटर तक तथा, ठीक है, सिस्टोलिक 180 मिलीमीटर, ठीक है। मिला के सही उत्तर इसका हो जाएगा ए नंबर, आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया रेड क्रॉस सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ है? तो ध्यान रखेंगे वो दिल्ली में है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं कब? ध्यान रखेंगे बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, 7 अप्रैल को। मिड डे मील कार्यक्रम कब शुरू हुआ था? तो ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू हुआ था। समुदाय स्वास्थ्य एक ऐसा व्यवहार है जिसमें बढ़ावा दिया जाता है किस चीज़ का? भैया समाज का भी, जनता के भी, समुदाय एवं व्यक्तियों के मिले जुले प्रयास का, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। मधुमेह किससे संबंधित है? तो आप लोग को मालूम है कि जो मधुमेह है, ठीक है, वो चयापचय से संबंधित है। सी नंबर सही उत्तर हो जाएगा। स्त्रियों में मधुमेह होने की संभावना किस अवस्था में होती है? ठीक है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा गर्भावस्था में जब रहते तब मधुमेह बीमारी होने के ज़्यादा चांस रहते हैं महिलाओं में। अगला है कि दीर्घकालीन मधुमेह रोगी को दिया जाना चाहिए, क्या दिया जाना चाहिए? ध्यान रखेंगे उसको ये सभी चीज़ दी जानी चाहिए, यानी कि दवाइयाँ, इंजेक्शन और इंसुलिन भी, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा। मधुमेह के रोगी हेतु तो कौन सा भोज्य पदार्थ निर्धारित है? तो ध्यान दीजिएगा, अगर किसी को रोग हो गया तो कार्बोज, कैलोरी, प्रोटीन युक्त पदार्थ देने चाहिए। सही उत्तर डी हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। अगला कि बालकों में मधुमेह के लिए क्रमशः कार्बोज तथा वसा तथा प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है? तो ध्यान रखेंगे सही उत्तर हो जाएगा डी, क्योंकि 40 भी हो सकता है, 20 भी हो सकता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मधुमेह के रोगी को आहार देते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? ठीक है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए भोज्य पदार्थ, पौष्टिक तत्व और वसा वाले पदार्थ, इन सभी का ध्यान रखना चाहिए, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा इनमें से सभी। ओके, अगला प्रश्न है कि समेकित बाल विकास सेवा के अंतर्गत सेवा उपलब्ध है कौन सी? उपयुक्त में से सभी, ये सभी सेवाएं उपलब्ध हैं। आगे जितने भी प्रश्न दिए जाएंगे उनके सामने उसका उत्तर लिखा होगा, जैसे कि ये प्रश्न है भैया, इसके सामने इसका उत्तर दिया कि सही उत्तर भी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आ जाएगा कि बाल स्वास्थ्य को प्रोत्साहित करने वाले जी ओ बी आई योजना किस संस्था द्वारा बनाई गई है, तो आपको सिंपल सा उत्तर लिख देना यूनिसेफ के द्वारा, ठीक है। इसी तरह जितने भी आगे क्वेश्चन दिए गए हैं बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन है, सारे परीक्षा में फंसने के पूरे चांस है, उसके सामने उसका उत्तर लिखा है, ज़्यादा आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो इसलिए हम, ठीक है, अब इस, इस वीडियो को यहीं पर एंड करेंगे और आप लोग इन सभी क्वेश्चनों का उत्तर पढ़ लीजिएगा। ये जो पूरी की पूरी पीडीएफ है आपको Telegram whatsapp पे मिल जाएगी, तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। बाकी जो ऊपर क्वेश्चन थे उनका उत्तर हमने बता दिया। अब जितने भी क्वेश्चन नीचे आपको पीडीएफ में देखने को मिलेंगे उसके सामने उसका उत्तर लिखा है, ठीक है। बाकी शॉर्टकट जो मैंने आपको बताया था, ट्रिक्स और टिप्स कौन सी है, तो ध्यान से सुन लीजिए। जैसे कि ये क्वेश्चन है कि अतिसार से क्या तात्पर्य है, ठीक है, तो अतिसार भैया इसका जो तात्पर्य संक्रमित रोग से है, ठीक है। लेकिन एक और क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं, हाँ ये वाला क्वेश्चन कि एफ ए ओ निम्न में से क्षेत्र किस क्षेत्र में तकनीकी सहायता प्रदान करता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दीजिए, जैसे ये प्रश्न इसका उत्तर नहीं मालूम है तो आप लोग लास्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करिएगा, डी नंबर, उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी। जितने भी क्वेश्चनों में उपयुक्त में से सभी दिया गया है, ठीक है, उन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको सिलेक्ट करना है। जिस भी प्रश्न का उत्तर आपको नहीं मालूम है, जिसका मालूम है उसका आप अपने अनुसार दीजिएगा, जिसका नहीं मालूम है वो लास्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिएगा, डी आएगा या फिर आबा सा हो सक आ बा सा दा हो सकता है, यानी कि लास्ट ही वाला आपको सिलेक्ट करना है जिसमें उपयुक्त में से सभी या इनमें से सभी लिखा। ये बहुत ही हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है, अपना के आइएगा, आपको सफलता जरूर मिलेगी। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।